नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं IBN24 पर। IBN24 की खबर पर एक बार फिर से मोहर लगती हुई दिखाई दे रही है। ऐसी खबर आ रही है कि चंडीगढ़ में Haryana के विधायक दल, bjp के विधायक दल की जो बैठक है वो चल रही थी। वहां से अनिल विज, पूर्व गृह मंत्री अनिल विज बैठक से उठकर बाहर आ गए। Karnal के सांसद संजय भाटिया ने उन्हें बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं माने, यानी अनिल विज नहीं माने और एक पत्रकार के साथ प्राइवेट कार में बैठकर वो चले गए, सरकारी गाड़ी भी छोड़ गए। और खबर ये आ रही है कि नायब सिंह सैनी, जो कि Haryana bjp के अध्यक्ष है, उनको cm बनाने पर पूरा यानी कि फैसला हो चुका है। Haryana के अगले मुख्यमंत्री के तौर पर आज शाम को नायब सिंह सैनी शपथ ले सकती है, ये खबर सामने आ रही है। मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इससे साथ के साथ जरूर शेयर करें। Haryana राज, Haryana की राजनीति में एक बड़ा उलटफेर सामने आ रहा है। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने थोड़ी देर पहले पूरी कैबिनेट के साथ राज्यपाल को Haryana भवन जाकर, राजभवन जाकर Haryana के इस्तीफा सौंप दिया था। और अब खबर आ रही है कि अगले मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी, जो कि कुरुक्षेत्र से सांसद है, वो अगले मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। आपको बता दें, नायब सिंह सैनी अंबाला के रहने वाले हैं। अंबाला के नारायणगढ़ से पिछली बार विधानसभा का चुनाव लड़े थे। मनोहर कैबिनेट में मंत्री भी रहे थे, राज्य मंत्री थे और उसके बाद 2019 के चुनाव में उन्हें कुरुक्षेत्र से सांसद, अ, का टिकट दिया गया, bjp की ओर से सांसद बनने के लिए उम्मीदवारी दी गई। वो फिर से सांसद बनते हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के काफी नजदीकी माने जाते हैं और अब मोहर लग चुकी है विधायक दल की बैठक में कि नायब सिंह सैनी Haryana के अगले मुख्यमंत्री हैं। अब सवाल सबसे बड़ा ये उठता है कि Karnal से लोकसभा का चुनाव लड़ने की जो खबर IBN24 ने दिखाई थी, उसके ऊपर मोहर कब तक लगेगी, ये अपने आप में सबसे बड़ा सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि अनिल विज बैठक से उठकर क्यों गए? विधायक दल की बैठक चल रही थी, bjp के जो पर्यवेक्षक है, bjp के जो ऑब्जर्वर है, वो आए हुए थे, विप्लव देव जो Haryana के प्रभारी है वो बैठे हुए थे, उन्हीं के बीच में से अनिल विज उठकर चले गए। क्या अनिल विज इस बात से नाराज होकर गए हैं कि अगर मुख्यमंत्री पद का चेहरा बदला जा रहा है तो उन्हें मौका क्यों नहीं दिया जा रहा, क्योंकि वो काफी लंबे समय से bjp के टिकट पर विधायक चुन के आते रहे हैं। जी हां, जो अनिल विज है वो अंबाला से चुनाव लड़कर, अ, कई बार विधायक बन चुके हैं। हर बार जब भी सोशल मीडिया पर चर्चा होती है, अखबारों में चर्चा होती है, तो कहा जाता है कि अनिल विज को अगला मुख्यमंत्री बनाया जाए। और अब मो-, जो अनिल विज है वो बैठक छोड़कर चले गए हैं और 5 बजे शाम को शपथ ग्रहण समारोह है।
नायब सिंह सैनी अब अगले मुख्यमंत्री होंगे। इस बात पर मोहर लग चुकी है, विधायक दल की बैठक में फैसला हो चुका है और पांच बजे नायब सिंह सैनी Haryana के मुख्यमंत्री, ग्यारहवें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेंगे। और अब देखना होगा कि क्या Karnal से चुनाव लड़ते हैं मनोहर लाल खट्टर, और अगर ऐसा होता है तो अगली जिम्मेदारी उन्हें केंद्र में क्या दी जाएगी अगर मोदी सरकार फिर से रिपीट करती है। मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL Karnal से, आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।